ये है फसाहत अली खान शानू आजम खान के कवेखा समकास मीडिया प्रभारी रहे शानू ने उपचुनाओ से ठीक पहले पाला बदल लिया ऐसे में ये सवाल उटने लगा है कि अब ऐसा दौर आ गया है कि आजम खान अकेले पड़ते जा रही है लेकिन बीजेपी के इस कदम के बाद आजम खान चुप नहीं रहे उन्होंने सीधे दोर पर बीजेपी के नहले पर अपना तहला दे मारा उन्होंने बीजेपी के कई नेताओं और कार्यकरताओं को अपने पाले में कर लिया इस मौगे पर आधम खानने कहा कि ये काम काभी पहले करना चाते थी लेकिन अब मौका मिला इस जोगह उन्होंने कहा कि चुनाव लोगंद्थन्थ। का परव कहा जाता है लेकिन क्या हो रहा है इस पर टिपड़ी करने से बहतर ये है कि हम खोद इसका हैसास करें और हालात का मकाबला करें ऐसी फतह हासिल करें कि लोग तंतर को दमन तंतर से बचाये जा सके उन्होंने कहा कि कभी भी समाजवादी पार्टी ने इंसानों के बीच भीदवाव नहीं किया चुनाव आते जाते रहते हैं लेकिन चुनाव के बारे में ऐसा अन्याय का इतिहास रचा जा रहा है जिसे आने वाली सदियां भी याद रखेंगी जुल्म करने वालों का जुल्म और बरदाश करने वालों का मादा याद रखा जाएगा वहीं इसके अलावा सबाप्रत्याश्वी आसिम रजा ने भी शानू पर जम कर निशाना साधा और कहा कि वो अपना है जो हमारे साथ है समय के साथ लोग बदल जाते हैं लेकिन ये चुनाव इतिहास रचेगा पताने कि मैंपुरी के बाद रामपुर का चुनाव भी दीरे दीरे बेहत दिल्चस्प होता जा रहा है क्योंकि जब से आजम खान के दाहिने हाथ कहे जाने वाले शानू बीजेपी में शामिल हुए है उसके बाद से मानो ये लड़ाई को ज़्यादा ही दिल्चस्प हो गई है हुए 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 है अब आने वाले वक्त में देखना होगा कि जब चुनाव होंगे तो कौन किस परभादी पड़ेगा बताने कि आजम खान रामपूर में कई वर्षों से नहीं हा रहे हैं लेकिन इस बार उनके सामने सिर्फ बीजेपी चुनाओती नहीं है क्योंकि अब शानों ने भी पाला बदल लिया है तो वही रामपूर के सियासत में नवाब परिवार और आजम खान के रिष्टे जगजाहिद है रामपूर में नवाब खानदान की सियासत के लिए कभी आजम खान ग्रहन बने थे तो आज नवाब परिवार उनके लिए संकट खड़ा कर रहा है पूर्व मंद्री नवाब काजिम अली खान और पनावे दुमिया और गन्ना विकास परिष्ट के पूर्वध्यक्ष बाबर अली खान ने रामपुर उपचुनाओं में बीजेपी को समर्थन देने का एलान किया है नवाब काजिम अली और बाबर इली खान कॉंग्रस पार्टी में हैं लेकिन आजम कान से राजनितिक अदावत के चलते रामपुर सीट पर बीजेपी के साथ कड़े हैं ये दोनों ही निता हाली में हुए लोगसबा चुनाओं के दोरान भी बीजेपी को समर्थन किया था रामपुर लोग सभा उप्चुनाओं में बीजेपी ने जीते दर्च गी थी और अब फिर से दोनों ही निताओं ने बीजेपी को समर्थन दे कर सभा में खलबली मच गई है अब देखना होगा कि रामपुर चुनाओं में कौन बाजी मारता है पिरर रिपोर्ट पंजाब के स्टेटीवी